हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं visvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि माइक्रोसॉफ्ट excel में right function का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर सिटी और पिन कोड एक ही सेल में दिया हुआ है। अब अगर हम ये चाहते हैं कि इसमें से पिन कोड जो है वो यहाँ पर इस सेल में आ जाए, तो इस केस में हम right function का इस्तेमाल करेंगे। अभी जब फंक्शन यूज करेंगे तो आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा। तो right function इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले हमें टाइप करना है इक्वल टू, उसके बाद R I G H T आप टाइप करेंगे तो नीचे देखिए right function आ गया। डबल क्लिक करके भी आप फंक्शन ओपन कर सकते हैं या टैब बटन दबाएंगे तो भी फंक्शन देखिए ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि ब्रैकेट ओपन हो चुका है। अब सबसे पहले हमें उस सेल को सेलेक्ट करना है जहां से हम कोई भी टेक्स्ट अलग करना चाहते हैं या कोई भी नंबर अलग करना चाहते हैं। तो हमने देखिए इसको सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर कॉमा आपको टाइप करना है, कॉमा लगा दीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको काउंट करना है कि आप राइट साइड से कितना मतलब टेक्स्ट जो है वो या कितने नंबर जो है वो आपको अलग करने हैं। ठीक है, अगर नंबर है तो नंबर काउंट करिए, अगर टेक्स्ट है तो टेक्स्ट काउंट करिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमें पिन कोड अलग करना है, तो यहाँ पर one two three four five six यानी कि सिक्स डिजिट यहाँ से हम चाहते हैं कि अलग हो जाए। तो हमें यहाँ पर क्या टाइप करना है, सिक्स। ठीक है, हमने सिक्स टाइप कर दिया। उसके बाद ब्रैकेट यहाँ पे क्लोज कर दीजिए। उसके बाद जैसे ही आप इंटर बटन प्रेस करेंगे तो ये देखिए पिन कोड यहाँ पर अलग हो गया। अब उसके बाद इस सेल को सेलेक्ट करिए और यहाँ से प्लस साइन बन करके आ रहा है, नीचे तक आप ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे सारे पिन कोड जो हैं वो अलग हो जाएंगे। ये देखिए।